नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार पंचायत चुनाव में नॉमिनेशन के बारे में। हम बात करेंगे ऑनलाइन नॉमिनेशन के बारे में कि आखिर बिहार में इस साल होने वाले छह पदों के पंचायत चुनाव में ऑनलाइन नॉमिनेशन कैसे करें। इस बार वह पहली बार होगा जब ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम में से जो है चुनाव कराने की बात कही गई है और इसकी जो है अधिसूचना जारी कर दी गई है। बिहार में इस साल ग्यारह चरणों में पंचायत चुनाव होंगे, उसकी जो है अधिसूचना जारी कर दी गई। उसके साथ साथ पहले चरण की भी जो है अधिसूचना जारी कर दी गई है। दो सितंबर से जो है अधिसूचना जारी हो गई है और नामांकन की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। ऐसे में आइए अब हम जान लेते हैं कि कैसे करें ऑनलाइन नामांकन। ऑनलाइन नामांकन करने के लिए हमें सबसे पहले जो है बिहार सरकार की आधिकारिक वेबसाइट जो है Bihar dot A C C dot in पे जो है जाना होगा। वहाँ पे जाने के बाद सबसे पहले जो है हम ऑनलाइन वाले सेक्शन में जब हम जाएंगे वहाँ पे, तो वहाँ पे जो है जाने के बाद जब ये पूरा वेबसाइट जब हम खोलेंगे तो हमको जो दाहिने साइड में है एक तीन लाइन का जो है एरो दिखाई देगा, उस पर हम क्लिक करेंगे। वहाँ क्लिक करने के बाद जो है उसके बाद हमारे सामने जो है एक पोर्टल खुलकर सामने आ जाएगा और उसमें जो है कई तरह की जो है बातें कही जाएगी। वहाँ पे हमको तीन चार चीज़ें मिलेंगी जिसमें कि है पंचायत इलेक्शन, वोटर कॉर्नर और कैंडिडेट कॉर्नर। तो हमें जो है कैंडिडेट कॉर्नर वाले सेक्शन में जाना है। कैंडिडेट कॉर्नर वाले सेक्शन में जब हम जाएंगे तो वहाँ पे जो है हमें मिलेगा ऑनलाइन नॉमिनेशन कमिंग सून। जब हम ऑनलाइन नॉमिनेशन पे जब हम क्लिक करेंगे तब जो है हमारे सामने एक नया पेज खुलकर सामने आएगा जिसमें कि हम ऑनलाइन नॉमिनेशन को लेकर आगे की प्रक्रिया में हम शामिल होंगे। तो वहाँ पे हमें जब जाएंगे तो हमें दो चीज़ें मिलेगी, एक तो है ऑनलाइन, दूसरा है ऑफलाइन। ऑनलाइन के बारे में हम जानेंगे कि आखिर ऑनलाइन हम कैसे करें। अगर हम मुखिया या फिर किसी अन्य पद के लिए कैंडिडेट हैं तो हमें जो है ऑनलाइन पे क्लिक करना है। ऑनलाइन पे जब हम क्लिक करेंगे तो फिर हमारे सामने जो है खुलकर सामने आ जाएगा पूरा कि अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन के लिए क्या क्या करें, क्या ना करें, इन सब चीज़ों के बारे में जो है पूरा डिस्क्रिप्शन में जो है हमें खुलकर सामने आ जाएगा। उसकी जो है बारह अलग अलग तरीके जो है बताई गई है इसको लेकर, जिसमें बताया गया है कि सबसे पहले तो मोबाइल नंबर को लेकर बताया गया है इसमें कि आप जो है मोबाइल नंबर आवेदन के दौरान सबसे पहले जो है आपसे मोबाइल नंबर मांगा जाएगा और उस मोबाइल नंबर को यह भी कहा गया है कि आप जो है उसे सहेज कर रखेंगे, अपने पास रखेंगे ताकि उस पर जो है यूज़र आईडी आएगा। उसके बाद फिर जो है यह भी बताया गया है कि आप जो प्रपत्र सिक्स जो है वो भरेंगे उसको आप अपने पास प्रिंट कर लेंगे। फ़ोटो अपलोड करने को लेकर बताया गया है कि आपका जो फ़ोटो का जो साइज़ होगा वो सौ के बी का होगा, इसका आपको पूरा ध्यान रखना है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बैकग्राउंड में जो है काला ना हो, किसी तरह का काला ना हो। फ़ोटो जब आप अपलोड करेंगे तो उस समय आपकी फ़ोटो जो है टोपी और चश्मा हुआ पहना हुआ आपके पास नहीं होना चाहिए। ये भी कहा गया। साथ साथ एफिडेविट का प्रिंट और सत्यापित अटेस्टेड करना अनिवार्य होगा। जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो वहाँ पे आप जो है एफिडेविट और उसका जो अटेस्टेड है वो अनिवार्य करवाना हो गया। साथ ही साथ जो है आपको अभ्यर्थी के जो है आपको प्रस्तावक का नाम जो है हिंदी में लिखना जो होगा वो अनिवार्य होगा। उसके साथ साथ नाम का जो है टाइटल बॉक्स में भरना होगा। तो इस तरह के पूरी प्रक्रिया है। साथ साथ एक नाम फॉर्म भरने को लेकर यह भी बताया गया कि अगर आपका नाम कुछ भी हो, मान लीजिए अगर आपका नाम दो शब्दों का नाम हो आपका, तो उसमें जो है एक नाम एक शब्द लिखने के बाद आपको स्पेस देना है, फिर दूसरा नाम जो है उसको लिखना है। अगर आप उसके बाद जब स्पेस दबाएंगे तो आपका नाम जो है वहाँ पे दिखने लगेगा। साथ साथ अगर आप हिंदी में लिखना चाहते हैं तो हिंदी को लेकर भी यही कहा गया है कि आप नाम लिखेंगे, वहाँ हिंदी का एक ऑप्शन आएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो वो सब कुछ जो है आपको वहाँ पर दिखाना शुरू कर देगा। तो इसके साथ साथ जब आप अभ्यर्थी का ये कॉलम जो है आपको जो निर्देशिका जो दिया गया है उसको आप पूरी तरह से पढ़ लेंगे। उसके बाद नीचे में जो है एक बॉक्स बना हुआ है, उस बॉक्स को आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा नेक्स्ट का। आप नेक्स्ट पर जब क्लिक करेंगे तब जो है आप पूरी तरह से अब जो है वेबसाइट खुलकर सामने आएगा। अब आप नॉमिनेशन की प्रक्रिया में पूरी तरह से जो है आप शामिल होंगे। तो सबसे पहली जो प्रक्रिया शामिल होगी इसमें जो साम, सामने आएगा जब आपके पास खुलकर आएगा तो नॉमिनेशन जो है खुलकर सामने आएगा। एक लिखा होगा आपके स्क्रीन पे नॉमिनेशन। जब आप नॉमिनेशन पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पे जो है आपसे मोबाइल नंबर मांगा जाएगा। जब आप मोबाइल नंबर देंगे तो फिर उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। जब आप ओटीपी फिल कर देंगे इसमें, तब जो है आपके सामने प्रपत्र छः जो है पूरा खुलकर सामने आ जाएगा। एक तरह से हम कह रहे हैं कि जब आप अपना जो है पूरा बायोडाटा उसमें आप फिल करेंगे, साथ ही साथ इसमें जो अहम बातें कही गई है वो है कि आप आपका इमेज जो है इसी प्रपत्र सिक्स में ही जो है अपलोड करना होगा। इसमें आपको बताना क्या क्या होगा, पद का नाम, आप क्या कौन से पद के लिए उम्मीदवार बनना चाहते हैं, साथ साथ आपका जिला का नाम, फिर प्रखंड का नाम, फिर आप कौन से पंचायत में है, फिर आपका जो है प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र की संख्या कौन सी है। उसके बाद आप अभ्यर्थी का जो है पूरा बायोडाटा इसमें होगा, आपका नाम क्या है, पिता का नाम क्या है, उम्र, आपकी लिंग कौन सी है, उसके बाद आप कौन से श्रेणी यानी कैटेगरी में आते हैं या नहीं, उसके बाद फिर अभ्यर्थी का पूरा पता, फिर जिला का नाम, फिर प्रखंड का नाम, उसके बाद फिर आपका कौन सा ग्राम पंचायत है वो बताना होगा, फिर प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र की संख्या कितनी है वो बताना होगा, फिर डाकघर कौन सा है ये बताना होगा, साथ ही साथ आप जो मतदाता सूची में आपका जो नाम है कौन से क्रमांक पे है वो भी बताना होगा। उसके बाद जब आएगा प्रपत्र सिक्स में ही जो दूसरा डिटेल है वो है प्रस्तावक को लेकर कि प्रस्तावक का क्या नाम है, आपके प्रस्तावक क्या नाम है, फिर वो कौन से पंचायत से आते हैं, फिर उनका जो है जिला कौन सा है, फिर उनका भी निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है, फिर मतदाता सूची में उनका नाम जो है कौन से वे क्रमांक पे है, इन सब का जो है जिक्र जो है आपको करना होगा इसके इस पूरे मामले में, इस प्रपत्र सिक्स को लेकर। जब आप प्रपत्र सिक्स में जब इसके बाद जब कुछ सब कुछ कर लेंगे तो आपको नीचे में जो आएगा वो आएगा फ़ोटो अपलोड करने को लेकर। तो जब आप फ़ोटो अपलोड कर देंगे तब आपके सामने जो ऑप्शन आएगा खुलकर वो है सेव एंड प्रीव्यू का। तो आ, इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप सेव एंड प्रीव्यू कर देंगे तब जो है आपके सामने जो है एक तरह से कह लें प्रपत्र सिक्स जो है पूरा भरा हुआ एक कॉपी जो है आपके सामने होगा। आपको इस पूरे कॉपी को जो है वहाँ पे आप फाइनल सबमिट कर देंगे। इससे क्या होगा कि आपने जो प्रपत्र सिक्स उस समय भरा था उसकी एक हार्ड कॉपी आपके सामने होगी और जब आप उसको फाइनल सबमिट कर देंगे तो पूरा जो है वो पूरा जमा हो जाएगा वहाँ पे। जब आप पूरा इसको फाइनल जब आप जमा कर देंगे उसको वहाँ पे एक तरह से कह जब हम फाइनल सबमिट कर देंगे, तब जो है आपके सामने आपके मोबाइल पे जो है एक मैसेज आएगा जो कि आपका पूरा यूजर आईडी और पासवर्ड होगा उसमें। अब आपको क्या करना है कि जहाँ पे आपने नॉमिनेशन फॉर्म फिल किया था उसके ठीक बगल में जो है डैशबोर्ड लिखा हुआ है। डैशबोर्ड में आप जाएंगे, डैशबोर्ड में जाने के बाद आपको क्या करना है कि वहाँ पे जो है आपके मोबाइल में जो लॉगिन आईडी आया है, छः अंकों का एक पूरा लॉगिन होगा, वो जो है आपको उसका पूरा उसमें फिल करना है। जब आप उसको पूरा फिल करेंगे तो फिर आपको वहाँ पे दिखने लगेगा कि प्रपत्र सिक्स जो आपने भरा था वो आपको वहाँ पे पूरी तरह से दिखने लगेगा। साथ ही साथ आपको वहाँ पे पे का भी ऑप्शन दिखना शुरू हो जाएगा। आप वहाँ पे आपको जो है पेमेंट करना है और पेमेंट का जो पूरी प्रक्रिया जो होगी आपको उस पर फुलफिल करना होगा। पेमेंट वाले ऑप्शन में एक दूसरी बात भी कही गई है। दूसरा यह है कि आप ऑफलाइन माध्यम से भी जो है आप पेमेंट कर सकते हैं। तो आपको अगर ऑफलाइन माध्यम से पेमेंट करना तो आपको ऑफलाइन पेमेंट वाले पे जाकर जो है आपको क्लिक करना होगा और उसके बाद जो है आपको चालान और उसकी तारीख को लेकर जो है पूरा उस फाइल को जो है स्कैन करके उसमें आपको अपलोड करना होगा। पेमेंट की प्रक्रिया समाप्त होने के बाद सारे प्रपत्र को डाउनलोड करना है। उसके बाद जो है प्रपत्र को सत्यापित कराने के लिए नामांकन पत्र और पेमेंट की रसीद को भी जो है स्कैन करने के बाद उसके नीचे दिए गए लिंक पर आकर जो है आपको अपलोड करने देना है। सब कुछ आप सबमिट कर देंगे तो उसके बाद जो आपका ऑप्शन आएगा, जो कि हमने पहले ही बताया कि नॉमिनेशन है, एक जगह लिखा होगा जहां पर आप प्रपत्र सिक्स भरेंगे। उसके बाद आपके पास जो आएगा वो डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। उसके बाद जो है अपलोड का ऑप्शन आएगा। तो जब आप अपलोड पे जाएंगे तो वहाँ पे जो है आपको प्रपत्र सिक्स की अनुसूची दिखेगी, फिर शपथ पत्र की अनुसूची दिखेगी, शपथ पत्र अनुसूची थ्री दिखेगा, शपथ पत्र अनुसूची थ्री दिखेगा। उसके बाद जो है एनेक्सर अनुसूची थ्री का क और अभ्यर्थी का बायोडाटा अनुसूची थ्री का ख, प्रपत्र पाँच अनुसूची चार और प्रपत्र आठ के अनुसूची सात दिखेगा। इन सब को जो है आपको वहाँ पे एक एक करके जो है फिल करना होगा। इसके बाद जो है अब आप एक तरह से कह लें कि एफिडेविट अपलोड करने के लिए जो है सबसे पहले आपका नामांकन संख्या दर्ज करने के लिए सर्च करना होगा। तो यहाँ पे जो है नामांकन संख्या दर्ज करने के लिए आप जब सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद आपके सामने जो है विंडो ओपन होगा, उसमें जो है क्लिक लिस्ट दिया गया है। इसे आप चेक करेंगे। चेक करने के बाद जो है घोषणा पर चेक करना है और उसमें जो है नेक्स्ट का बटन आपको दबाना होगा। इसके बाद जब हम वहाँ पे जो है एक घोषणा के बाद जो है कंफर्म का बटन आएगा। अब आप कंफर्म करने के बाद जो है अपलोड एफिडेविट मेनू पर जो हम क्लिक करेंगे, उसके बाद जो है स्कैन दिया हुआ सारा एफिडेविट जो है फाइल है वो अपलोड करना होगा। उसके बाद साथ ही साथ जो है एक कॉपी जो है आरओ के पास जमा करना होगा। जब हम इतना प्रक्रिया कर लेंगे तो हमारे पास जो है प्रिंट का ऑप्शन जो देगा उसमें से है जो भी डॉक्यूमेंट जो हम प्रिंट करेंगे उसको जो है आरओ के पास जमा करना होगा। अब सफलतापूर्वक फाइल जो है अपलोड होने के बाद अपलोड हुआ फाइल दोबारा नीचे दिए गए लिंक पर जो है जाकर आप देख सकते हैं। अब जो है लॉगिन आईडी पासवर्ड के माध्यम से जो है अभ्यर्थी को एसएमएस के माध्यम से दिए गया उसमें लॉगिन पर जो है क्लिक करने के बाद अभ्यर्थी अपना सारा विवरण और नामांकन पत्र स्टेटस और डैशबोर्ड में जो है आसानी से देख सकता है। तो इस तरह से जो है एक तरह से हम कह लें कि नामांकन की प्रक्रिया जो है पूरी होती है। लेकिन उससे पहले एक चीज़ क्या करना है कि नामांकन पत्र को पुनः डाउनलोड करने के लिए नीचे दिए गए लिंक पर जाकर आप उसे देख सकते हैं। साथ ही साथ जो है पेमेंट पेंडिंग रहने पर भी दोबारा पेमेंट आप कर सकते हैं। तो एक तरह से हम ये भी कह लें कि इतनी प्रक्रिया के बाद जो है आखिर में जो है आप पूरी तरह से इसको जो है आप नामांकन प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं, नामांकन कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए जो है आपको सबसे जो अहम चीज़ इसमें जो बताई गई है वो ये है कि आपके पास अपना मोबाइल नंबर होगा, उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उसके बाद से ही जो है आप नामांकन प्रक्रिया में शामिल होंगे। उसके बाद छह अंकों का जो आपके पास आईडी, लॉगिन आईडी और पासवर्ड होगा वो पूरा अगर नामांकन प्रक्रिया में, ऑनलाइन नामांकन प्रक्रिया में जो है ये सबसे अहम कड़ी होगी। इसी में जो है सब कुछ आपका फॉर्म जो है पूरी तरह से फिलअप होगा। तो ऑनलाइन नामांकन करने के लिए एक तरह से कह लें आपके पास फोटो और दूसरा आपका मोबाइल नंबर, ये दो सबसे अहम चीज़ है। उसके बाद जैसे जैसे फॉर्म के बारे में बताया जाएगा आप उसको फिल करते जाएंगे और इस तरह से जो है आपका नामांकन प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। तो ये थे पंचायत चुनाव से जुड़े हुए नामांकन की प्रक्रिया, जिसमें कि बिहार में इस साल छह पदों के लिए होने वाले पंचायत चुनाव के लिए यह नामांकन की प्रक्रिया थी। यह थी ऑनलाइन माध्यम से नामांकन की प्रक्रिया। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसी खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।